Saharanpur में एक लाख रुपए की लूट कर फरार हो रहे बदमाशों से पुलिस की मुठभेड़ हो गई, जिसमें चार शातिर बदमाशों के पैरों में गोली लगने से वो घायल हो गए हैं। जानकारी के अनुसार चार बाइक सवार बदमाश आवास विकास कॉलोनी से एक लाख रुपए की लूट कर फरार हो रहे थे। लूट की सूचना मिलते ही एक्शन में आई पुलिस ने दो बदमाशों को शेखुपारा के पास घेरते हुए गिरफ्तार कर लिया, तो वहीं दो बदमाशों को पुलिस साखन नहर के पास स्थित जंगलों में मुठभेड़ में गिरफ्तार कर लिया। वहीं पुलिस ने बदमाशों के पास से एक बाइक के साथ पिस्टल और तमंचा भी बरामद किया है।
एक नरेंद्र नाम के व्यक्ति से एक लाख रुपए छीनने की इन्फॉर्मेशन मिला था। वादी ने भी स्वयं इंस्पेक्टर को इन्फॉर्म कर दिया था टाइम से। तो तुरंत उसी रास्ते से जो इंटरसेप्ट किया गया है, जिसमें दो मोटरसाइकिल में चार अज्ञात व्यक्ति के द्वारा उस बंदे से लूट किया गया था। तो इंटरसेप्शन में दो लोग पकड़े गए जिसमें गोली चलाए पुलिस पे। तो पुलिस ने भी वापस चलाया। उस समय बाइक छोड़ के फिर जंगल में भागे, वहाँ पे भी उन लोगों ने फायर किया पुलिस पार्टी पे। तो जवाबी फायर में दो लोग घायल हुए थे। जो दूसरे दो बदमाश बच गए थे वो देवबंद की ओर भागे थे। आगे वायरलेस किया गया था, वहाँ पे तत्काल वहाँ से जो देवबंद की ओर से जो पुलिस फोर्स जो है नहर के रास्ते लग गए थे। वहाँ पे भी पुलिस पार्टी पे इनसे इन लोगों ने फायर करके बच के भागने से प्रयास किया गया। उसमें भी एक्सचेंज ऑफ फायर हो, उसमें भी दो अभियुक्त पकड़े गए हैं और उनको भी मतलब जो शूट आउट में गोली लगी है। सब चारों अभी सेफ है, जिला अस्पताल में भर्ती किया गया है।
फिलहाल चार बदमाश का जिला अस्पताल में इलाज चल रहा है। पुलिस की माने तो ये चार बदमाश पहले भी इस इलाके में वारदातों को अंजाम दे चुके हैं और इनकी गिरफ्तारी से जिले में अपराध की घटनाओं में कमी आएगी। Punjab Kesari टीवी के लिए Saharanpur से राजकुमार पुंडीर की रिपोर्ट।